अखिल भारतीय किसान सभा के नेतृत्व में नासिक से निकला आक्रोशित किसानों का जत्था मुंबई के आजाद मैदान में डटा हुआ है। पूर्ण कर्ज माफी यानी कि कर्ज मुक्ति जैसी मांगों को लेकर ये किसान करीबन 200 किलोमीटर की पदयात्रा के बाद मुंबई पहुंचे हैं। नाराज किसानों ने विधानसभा का घेराव करने का ऐलान किया। कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने किसानों का समर्थन करते हुए कहा कि ये केवल maharashtr के किसानों की समस्या नहीं है, बल्कि पूरे देश के किसानों की बात है। बता दें कि मुंबई में बच्चों की बोर्ड परीक्षाएं चल रही हैं, जिसके चलते आज छात्रों का इम्तिहान भी है। इस दौरान परीक्षा का ध्यान रखते हुए पेपर के बाद ही किसान मोर्चा विधानसभा की तरफ कूच करेगा। वहीं विधानसभा में मुख्यमंत्री फडणवीस ने कहा कि किसानों की मांग को लेकर मंत्रियों की समिति और कई प्रतिनिधियों के साथ चर्चा होगी और जो भी निर्णय लिया जाएगा वो किसानों के लिए सकारात्मक होगा। उन्होंने आगे ये भी कहा कि किसानों की मांगों पर एक समय सीमा भी तय की जाएगी। आप तस्वीरों में साफ तौर पर देख सकते हैं किसानों का सैलाब, जन सैलाब यहां पर उमड़ा है और ये आम जन सैलाब नहीं है, ये किसान हैं, देश के अन्नदाता हैं जो न्याय की गुहार लेकर के, कर्ज मुक्ति की गुहार लेकर के मुंबई पहुंचे हैं और ये लगभग 200 किलोमीटर की लंबी यात्रा तय करने के बाद मुंबई पहुंचे हैं, विधानसभा का घेराव करेंगे। और एक बहुत अच्छी बात यह कि आज बच्चों की बोर्ड की परीक्षाएं हैं, लेकिन उसको ध्यान में रखते हुए ये किसान परीक्षाओं के समाप्त होने के बाद विधानसभा के लिए कूच करेंगे। उधर फडणवीस ने यह कहा है कि समय सीमा में जो घोषणाएं हैं उनको बांधा जाएगा, जो समाधान है उसको समय सीमा में बांधा जाएगा ताकि कुछ निराकरण निकल सके।